तो प्रेंड आज का है कि कभी कभी आपके अगरलेक्टॉप है ये strain sleepy फीटॉर से कुछ ज्यादा हि पुराना है ज्यादा लेख साल दो या थीन महीने पुराना है उससे ज्यादा पुराना नहीं है तो इस लेप्टॉप में डेल का लेप्टॉफ है तो आप यहां पर देखिए डॉट करके आ रहा है और यह एनन करके और लेंगवेज भी चेंज है और आप्वेंटिकली डॉट टाइपिंग होते जा है तो कभी कभी क्या होता है कि आपके अगर लेप्टॉप में कोई लेटर कंटीनियू आता है या तो आई आई करके कोई बएक लेटर जिसा आप प्रेस करदेते हैं तो अगर वह लेटर बार बार आ रहा है तो क्या problem है उसका क्या solution है तो ही आज हम लोग देखने वाले हैं तो कोई भी अगर आपका लेटर है तो इसमें देखिए इस तरह एक ही लेटर continue type हो रहा है यहां पर देखिए अगर यहां पर यहां पर लेके जाता हूं तो कभी कभी एक लेटर होता है कभी हम लोग type करते हैं तो टाइप होता ही नहीं है तो देखिए लेंग्वेज भी चेंज हो जाता है और कभी कभी कोई बटन काम नहीं करता कभी कभी आप प्रेस करतो एक बटन काम नहीं करता कोई दूसरा काम करेगा तो नहीं काम करता है तो कर दो क्योंकि वह चीज़ रिपैर नहीं कर सकता है अगर हम लोग रिपैर करते फिर से वह आ जाता है क्यों ऐसे प्रॉब्लम आता है तो यह मौश्चर के वज़से कभी-कभी अंदर मौश्चर के वज़से कीबोड खराब हो जाते हैं तो आपको कभी भी ध्यान देना है जहां पर मौश्चर हो ऐसी एरिए वे आपको लेपटव नहीं कोई बिट्रोनिक मौश्चर है तो वहां पर नहीं रखत न है तो यह लेपटव में यहीं घृए तो यहां पर देखें मौडल व पर है की पीजिक स्क्तिरी स्व देखिए आप देखिए ड्यां खा गया है यहां पे दिखे mais यहां पर है typically ersten आए यहां पे इक सब्सक्राइब पर है तो क्या होता है कि अगर आप अपना लेप्टाप अच्छे जगण पर नहीं रखते हैं अगर जहां पर पानी है या तो आपका kitchen के साइड आपको अपना laptop नहीं लेकर जाना है कि यहें आप लेकर जाएंगे तो उसके moisture के अंदर keyboard और बहुत सारे चीजे है कि खराब हो जाते हैं नमी जिसको हम लोग बोलते नमी हरर्ण और ऑर और यह कि आक ऊपना लिप्टॉप कभी भी जाद करके रखना है और बारिस में बहुत सारे electronic चीज में moisture और नमी हो जाता है जिसके वज़से problem बहुत सारे आते हैं तो बारिस के time पे आपको laptop कोई भी आपका computer हो तो उसको ज्यादा दिन तक बंद करके नहीं रखना है आपको काम नहीं हो फिर भी time चला के रख देना है तो इससे क्या होता है कि आपके laptop या desktop में moisture नहीं होता है नमी के कारण अंदर कुछ भी वह नहीं होता है तो problem नहीं आती है तो क्या होता है कि कभी भी आपको अगर जादा दिन तक laptop बंद करके नहीं रखना है अगर आप बंद करके रखेंगे तो उसके अंदर moisture के कारण उसमें ज्यादा problem आने के चांसे है तो आपको याद रखना है कि आपके laptop को कभी भी ज्यादा times तक बंद करके नहीं रखना है आप ज्यादा ज्यादा use करेंगे तो आपके लिए ठीक है कि moisture के वज़े से बहुत सार दो यह कीबूड का problem होता है तो देखिए अपने आप jumping कर रहा है कि इसका हम लोग सबसे पहले यह काम करने से पहले आपको क्या करना है कुछ भी काम अगर आप opening का करते हैं तो सबसे पहले आपको sit down करना है देखें Rap टाइप होती जा रहा है तो इसको हम लोग सबने जा रहें तो सबनाओन भी नहीं हो रहाए ऊसे तो क्या करना है यहाँ पर आप देखिए यहां पर लॉक्किंग सिस्टम है इसको इस तरह करके आपको तो यहां पर यह देखिए हम लोग ने नया कीबोर्ड लाया है तो यह कीबोर्ड हम लोग इसको रिप्लेस करके चेंज करके गत्ते जगह पर हम लोग लगाएंगे नया तो इसको यहां से इस तरह आपको उठाना है तो जाल निकालना है इसको सेम उसी जगह पर लगाना है इसको इस तरह करके यह सब करने से पहले आपको laptop बंद ही होना चाहिए फ्रेंड कोई भी आपका अगर open भी करते तो कुछ भी काम आपको करना है तो पूरा laptop बंद होना चाहिए अब हम पावर चालू करते हैं अब अब देखे फ्रेंड स्टार्ट आर प्रेस करते हैं हमें नहीं open हो रहा था तो अभी है तो हम लोग one by notepad यहां पर टाइप करेंगे नोट पैट तो नोट पैट टाइप करने के बाद यह open हो गया हमारा नए कीबोड हम लोग ने इंस्टॉल किया है तो हम लोग one by one चेक करेंगे one two three four five six seven eight nine ten फिर डैश कोल टू फिर क्यू डबलू सारे की हम लोग प्रेस करके देखना है की प्रॉपरली वर्क कर रहा है कि नहीं तो इस तरह हमको सारा चीजे टाइप करके देखना है तो अभी आप देखे अभी कुछ प्रॉपलम तो नहीं दिखा रहा है क्योंकि क्या है कंटिनियू यहां पे अपने आप चल रहा था नहीं है तो मुझे आसा है आप भी अपने लेप्टॉप के कीबोर्ड कुछ कीबोर्ड चेंज कर सकते हैं क्या है कि आपको मालूं होना चाहिए कि कौन सा मॉडल का कीबोर्ड किस तरह लगता है तो यह मॉडल में आप असानी से लगा सकते हैं जो डेल का है तो मुझे आसा है यह वीडियो आपको पसंद आएगा लाइक से सब्सक्राइब करें हमारे सोना टेक चानल को साइंस एंड टेकनोलजी के सारे वीडियो हमारे सोना टेक चानल पर आने वाले हैं तो बेल आइकन आप जरूर प्रेस करें कुछ भी नया वीडियो आएंगे तो आपको नोटिफिकेशन होगा आपको मिल जाएगा मैसेज तो मुझे आसा यह वीडियो आपको पसंद आएगा थेंक्यू थेंक्यू वेरी मुश्च